Hello guys, welcome back to my YouTube channel Shashi pregnancy tips. Friends, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लिया करो। आप लोग नहीं करते हो, प्लीज़ कर लिया करो। फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे कि जब बच्चा माँ के गर्भ में हो तो हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है। pregnancy एक ना अपने आप में खूबसूरत एहसास है। यह ना हमारे जीवन में खुशियाँ लाती है तो कुछ, कुछ न कुछ इसमें हमें दिक्कतों का भी सामना करना पड़ता है, कई परेशानियों का भी हमें सामना फ्रेंड्स करना पड़ता है। तो हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। फ्रेंड्स, pregnancy कोई ना बीमारी नहीं है, यह तो एक ना फिजियोलॉजिकल कंडीशन है जिसमें बॉडी अपने आप ना बच्चे को एडजस्ट करती है। भगवान ने आपके शरीर को कुछ ऐसा बनाया है कि जिसमें ना इतनी छोटी सी बच्चादानी होती है जिसका साइज़ ना सात सेंटीमीटर होता है, वो बढ़ते बढ़ते ना पैंतीस सेंटीमीटर यानी पाँच गुना तक बढ़ जाती है जब बच्चा पूर्ण रूप से उसमें विकसित होता है तब तक। और बच्चा अपने आप ही उसके अंदर पलता है और अपने आप ही उसके अंदर घूमता है और अपने आप ही वो अपनी पोजीशन भी उसी के अंदर ले लेता है और अपने आप ही शरीर के जो पोषक तत्व और जो ऑक्सीजन होते हैं ना वो प्लासेंटा के थ्रू बच्चा अपने आप ही ले लेता है। हमें अपनी लाइफस्टाइल को हेल्दी रखना है। डॉक्टर जो जो चीज़ हमें सजेस्ट करे वो हमें फॉलो करनी है। फ्रेंड्स, pregnancy प्लान करने से पहले हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमारा जो बीएमआई है ना वो 18 से 20 के बीच में होना चाहिए, जिसमें ज़्यादा वेट भी ए, सही नहीं है, आप ना ओवरवेट भी नहीं होने चाहिए और आपका जो अंडरवेट है वो भी नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा ओवरवेट हो गए तो वो भी आपके pregnancy में ना बच्चे के लिए सही नहीं होगा और अंडरवेट होंगे तो उसमें भी बहुत सारी परेशानी आपको आएंगी। तो फ्रेंड्स, आपको ना pregnancy के दौरान ना पंद्रह से बीस किलो तक ही वजन बढ़ाना है, इससे ज़्यादा नहीं बढ़ाना है। आपको हेल्दी डाइट रखनी है जिसमें आपको ना ग्रीन वेजिटेबल और फ्रूट्स सारे लेने हैं और आपको ना कैलोरीज ज़्यादा नहीं लेनी है। आपको ना जंक फूड्स बिल्कुल अवॉइड कर देने हैं, बिल्कुल नहीं लेने हैं। आपका, आपको ना घर का बना हुआ हेल्दी खाना ही खाना है जिसमें आप ना दालें ऐड कर सकते हो, दूध आपको लेना है, दूध से बनी हुई चीज़ें, पनीर, दही, सब सब कुछ आपको अपने खाने में ऐड करना है। जो जो हेल्दी चीज़ें हैं वो सब आपको खानी है, सारे फ्रूट्स खाने हैं, आपको डेली फ्रूट्स खाना है फ्रेंड्स। और आप नारियल पानी भी ले सकते हो इस pregnancy के दौरान, नारियल पानी बहुत हेल्दी होता है बच्चे के लिए। तो फ्रेंड्स, आपको ना हल्के हल्के फुल्के है ना व्यायाम भी pregnancy के दौरान आपको करना चाहिए, जिसमें आप ना योगा ऐड कर सकते हो और वॉकिंग भी आप इसके दौरान ऐड कर सकते हो। फ्रेंड्स, pregnancy के दौरान आपको ना अपनी नींद का भी पूरा ध्यान रखना है। सात से आठ घंटे की नींद है ना वो आपको ज़रूर पूरी करनी हो, करनी है। अगर पॉसिबल हो तो आप ना एक दो घंटे के लिए दिन में भी रेस्ट कर सकते हो। अगर आप ना वर्किंग वूमेन है, आप ऑफिस जाती हैं तो ये पॉसिबल नहीं है, तो आपको ध्यान रखना है कि आपको रात में ना सात से आठ घंटे की नींद ज़रूर पूरी करनी है। मेडिसन में आपको ना calcium, iron, folic acid, vitamin D ये सब लेना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये सारी मेडिसिन आपको बहुत लेना बहुत ज़रूरी है, ये बच्चे के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। जो जो मेडिसिन एंड सप्लीमेंट डॉक्टर आपको सजेस्ट करे वो सब लेना आपको बहुत ज़रूरी होता है। इसमें आपको लापरवाही नहीं बरतनी है, नहीं तो pregnancy के दौरान आपको बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। फ्रेंड्स, आपको ना टिटेनस का टीका भी लगवाना चाहिए, ये ना पाँचवें महीने में लगता है, तो ये भी ज़रूरी होता है, इसको भी आपको ज़रूर लगवाना चाहिए। और आपको ना वैक्सीन भी लगवाना ज़रूरी है। आज जैसे कि आजकल ना कोविड का दौर चल रहा है, तो कोविड की वैक्सीन भी आपको लगवाना बहुत ज़रूरी है। इसमें ना बच्चे पर कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ता है। फ्रेंड्स, कोविड की वैक्सीन अगर आप नहीं लगवाओगे तो आपको ना आपके होने वाले बच्चे को बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, तो आपको ना वैक्सीन ज़रूर लेनी चाहिए। आपको ना फ्लू की वैक्सीन भी लेना ज़रूरी है। आज से तीन चार साल पहले ना फ्लू बहुत चला था। पहले तो ना pregnancy के दौरान बहुत सारी प्रेग्नेंट महिलाओं की मौतें हुई थी, लेकिन आजकल ना इसका वो प्रकोप कम हो गया है क्योंकि आजकल इसकी वैक्सीन आ गई है, तो आपको इसकी वैक्सीन भी लेना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ ऐसी बातें जिनका अगर आप अपनी pregnancy के दौरान ध्यान रखेंगी, ख्याल रखेंगी, तो आपको pregnancy ना बिल्कुल स्मूथ जाएगी, वो कोई परेशानी नहीं होगी आपको pregnancy के दौरान। और आपको अपनी pregnancy को ना इंजॉय करना है, परेशान नहीं होना है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.